YouTube Automation Business Series की ये 20 में से 6th वीडियो है उमीद करता हूँ आपने पहली 5 वीडियो भी देखी होगी जिसमें हमने different issues के बारे में बात की different issues के different earnings के बारे में बात की कि आपका कितना expense होगा, कितनी आपकी investment होगी और आप मंतली कितना profit कमा सकते हैं Similarly, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर हम एक cooking channel start करते हैं जो के fully automated होगा, जिसमें ना हमारा time लगेगा जिसमें ना हमारी कोई effort लगेगी सारा काम हमारी team करेगी हमने सिर्फ दो काम करने हैं पहला ये कि हमने एक अच्छी team hire करनी है और दूसरा ही है कि हमने initially कुछ महीने इस channel पर investment करनी है ताकि आने वाले time पर इस तरह का channel हमें cash flow provide कर सके तो शुरू करते हैं आज की वीडियो आज की वीडियो में हमने जिस channel को discuss करना है उस channel का नाम है food fusion में भी अगर कोई खवातीन हमारी वीडियो देख रही है तो उन्होंने इस channel को कभी ना कभी देखा होगा इस channel से कोई ना कोई recipe देख के महमानों को या अपने घरवलों को लाजमी सर्फ कियोगी इस YouTube channel पे अभी 4 million subscribers हैं और इन्होंने currently 25 से ज़ादा वीडियो अपने YouTube channel पे अपलोड कर दी हुई है ये हर महीने almost 40 से 45 वीडियो अपने YouTube channel पे अपलोड करते हैं और जब मैं socialblade.com पे गया तो वहाँ जाके मुझे पता चला कि इस channel को पर मन्त तकरीबन तकरीबन 19 million views आ जाते हैं अब अगर हमने भी इसना का channel स्टार्ट करना है तो आपको पता है कि usually हमें जो team required होती थी वो होता था एक script writer, एक होता था voice over artist, एक होता था video editor, एक होता था thumbnail designer लेकिन इस YouTube channel की team थोड़ी सी different होगी हमें कोई voice over artist नहीं चाहिए क्योंकि आप food fusion की अगर कोई video देखेंगे तो उसमें आपको पता चलेगा कि किसी भी इनसान की उसमें आवाज यूज नहीं की background पे सिर्फ एक soft music added है और पूरी video में किसी का भी face आपको नजर नहीं आएगा अब इस तरह की YouTube channel पे पिर हमें team required कौन सी है हमें एक चाहिए अच्छा सा chef उसके पाद हमें एक चाहिए video graph है जो साथ में video editing skill भी जानता हो number 3 पे हमें एक चाहिए thumbnail designer and number 4 पे हमारी choice है अगर हम चाहिए तो अपना एक channel manager hire कर सकते हैं अगर हम ना चाहिए तो हम videos upload और अपनी videos की SEO खुद भी कर सकते हैं अब सबसे बात करते हैं कि हमारा इस तरह का channel चलाने के लिए monthly expense कितना आएगा अब जैसा कि मैंने आपको बताया कि number 1 पे आपको चाहिए एक chef अब एक अच्छा chef 8 घंटे की duty के लिए आपको पाकिस्तान में 50,000 की range में मिल जाएगा उसके बात जो आपने वीडियो ग्राफर रखना है मैंने जैसा के पहले बताया कि उसको वीडियो एडिटिंग भी आनी चाहिए और अगर एक इनसान को ये दोनों skill आते हैं तो हम उसको पर मन्त एक लाग और पे पे करेंगे उसके बात जो हमारा third number पे जो हमारा expense है वो है हमारा thumbnail designer अब इससे हम एक contract कर लेंगे इसको हम hire नहीं करेंगे यह हम किसी freelancer से करवाएंगे कि हमने आप से महीने की 40-45 वीडियो के thumbnails डिजाइन करवाने है और मैं आपको पर मन्त 20,000 रपीज पे करूँगा उसके बात मिसाल को तोर पे अगर हम channel manager भी hire कर लेते हैं तो आपको बता है कि हमने या तो इन तीनों में से किसी एक को channel manager बनाना है या अगर हम अलएदा से भी कोई बंदा channel manager बनाते हैं तो उसको हम save for save 15,000 रपीज पे करेंगे अब इन सारे लोगों की salaries अगर हम add करें तो ये बनते हैं महीने के 1,85,000 रुपीज अब कुछ लोगों को ये ज़ादा लग रहे होंगे कुछ लोगों को ये कम लग रहे होंगे जिन लोगों को ये कम लग रही है I'm pretty sure उन लोगों को पता है कि YouTube पे cooking channel से हम कितने पैसे कमा सकते है So इस channel के अब earning देखते हैं कि इस तरह के channel एक महीने में earn कितना कर लिता है अब जैसा कि मैंने आपको बताया कि इस channel पे पर month 19 million views आती है अब मैंने आप लोगों को एक formula दिया हुआ है जिस formula में हम monthly views एंटर करेंगे हम CPM एंटर करेंगे हम dollar का rate एंटर करेंगे और हमारे पास total income आजएगी अब monthly views मैंने आपको बताया है 19 million इस तरह के YouTube channel पे जो आपको CPM मिल जाता है वो मिलता है almost 0.5 dollar और dollar rate अगर मैं 220 rupees भी लगाँ तो इस channel की monthly earning बनती है 20,90,000 rupees अब इस में से अगर मैं expense निकाल दूँ जो के था हमारा 1,85,000 rupees तो ये पर मन्त इनकी जो net profit है वो बनता है 19,00,000 rupees This is the power of YouTube automation business अभी जो आपके सामने earning निकल के आई है जरूरी नहीं है कि हर मन्त आपकी यह earning रहनी है या आज से दो साल बाद भी आपकी यह earning रहनी है या आज से तीन साल बाद भी आपकी earning stagnant रहनी है जिससरा के एक job में रहती है नहीं अगर आप monthly 40-45 videos add किये जा रहे हैं different different recipes add किये जा रहे हैं तो definitely आज से दो साल बाद, तीन साल बाद अगर आपके आज monthly views 19 million है तो तब जाके यह 50 million भी टच कर सकते हैं और 50 million अगर आपके views आ रहे हैं तो आप imagine कर सकते हैं कि आपकी passive income कहां से कहां पहुंच जाएगी So hopefully आपको YouTube automation business की power कुछ-कुछ समझ आ रही है अगर आपने यह पहली वीडियो देखी है मेरे चैनल पे तो आपको मैं recommend करूँगा कि जो already मैं 5 वीडियो बना चुका हूँ आप वो भी लाजमी जाकर देखें तब जाके आपके mind में फोड़ी सी clarity आएगी कि yes यार बात totally facts and figures पर हो रही है कोई यहाँ पर assumption नहीं लगाई जा रही है कोई यहाँ पर हवाई बाते नहीं की जा रही इसके इलावा भी मैंने total 20 वीडियो इस चैनल पर upload करनी है जिसमें हम totally faceless channels के बारे में discuss करेंगे totally automated YouTube channels के बारे में बात करेंगे और 10 उन में से ऐसे होंगे जिनकी audience पाकिस्तान और इंडिया में बेस करती है और 10 ऐसे होंगे जिनकी audience बेस करती है US, UK, Australia, Canada तो आप चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें ताके आप से इस तरह के कोई case study मिस ना हो सके अगर वीडियो पसंद आईए तो इसको like करें अपने दोस्तों के साथ भी share करें जिन दोस्तों के साथ मिलके आप ये channel start करना चाहते हैं मिलते इंशाल अगली वीडियो में तब तक के लिए अलाफेस